दोस्तों, भारतीय टीम को दूसरा टेस्ट मुकाबला जीतने के लिए चाहिए थे अठहत्तर रन, फिर हो गया बड़ा चमत्कार। जी हाँ दोस्तों, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दूसरा टेस्ट मुकाबला काफ़ी हाई वोल्टेज और रोमांचक रहा। जय इस बड़े मुकाबले में विकेटों की जड़ें देखने को मिली। तो बताएँगे आपको इस बड़े मुकाबले का पूरा हाईलाइट वीडियो और कौन सी टीम ने इस बड़े मुकाबले को जीत कर सीरीज़ को अपने नाम करते हुए वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। साथ ही कौन कौन से दिग्गज खिलाड़ियों द्वारा ताबड़तोड़ बल्लेबाजी देखी गई और कौन कौन से गेंदबाजों का जलवा रहा, तो आपको पूरा हाईलाइट बताएँगे और कौन सी टीम ने इस बड़े मुकाबले को जीतकर नया कीर्तिमान हासिल किया। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा लीजिए। दोस्तों, इस टेस्ट मुकाबले में साउथ अफ्रीका ने पहली पारी में सिर्फ़ पचपन रन बनाए थे। उस पारी में मोहम्मद सिराज ने छह विकेट उखाड़ कर एक नया कीर्तिमान हासिल किया था। जवाब में भारतीय टीम ने भी एक सौ तिरपन रन पर ऑल आउट हो गई थी, लेकिन टीम इंडिया को अट्ठानवे रन की बढ़त मिली थी, जिसकी बदौलत टीम इंडिया इस बड़े मुकाबले में काफ़ी आगे आ गई थी। जवाब में साउथ अफ्रीका पहले दिन का खेल समाप्त होने तक पैंसठ के स्कोर पर तीन विकेट गंवा चुकी थी, लेकिन जैसे ही आज का खेल शुरुआत हुआ तो एक छोर पर एडन मार्करम टिक गए। एडन मार्करम काफ़ी शानदार बल्लेबाजी करते हुए नज़र आए और एक के बाद एक काफ़ी शानदार चौके और छक्कों की बरसात कर दी, लेकिन दूसरे छोर पर भी लगातार विकेट उखाड़ रहे थे, लेकिन एडन मार्करम ने एक नया कीर्तिमान हासिल किया और ताबड़तोड़ अंदाजे में निन्यानवे गेंदों पर शानदार शतक लगा दिया। वहीं टीम इंडिया की ओर से जसप्रीत बुमराह ने भी छह विकेट उखाड़कर एक नया कीर्तिमान हासिल कर लिया। जसप्रीत बुमराह की काफ़ी घातक और खतरनाक गेंदबाजी के आगे अफ्रीकी बल्लेबाज पूरी तरह से डैशमैश होते हुए नज़र आए और अफ्रीका की दूसरी पारी भी एक सौ छिहत्तर रन पर ऑल आउट हो गई। हालाँकि अफ्रीका की ओर से एडन मार्करम ने काफ़ी शानदार 102 रन की पारी खेलकर एक नया कीर्तिमान हासिल किया और टीम इंडिया को इस बड़ा मुकाबले में जीतने के लिए सिर्फ़ अठहत्तर रन का टारगेट मिला। टीम इंडिया की ओर से दूसरी पारी की शुरुआत करने भी यशस्वी जायसवाल और कप्तान रोहित शर्मा आए और इन दोनों ने ताबड़तोड़ अंदाज में टीम इंडिया की शुरुआत की। जय यशस्वी जायसवाल मैच 25 गेंदों पर 30 रन पर आ चुके थे, एक के बाद एक चौके शानदार लगा रहे थे, तो वहीं कप्तान रोहित शर्मा ने भी बैक टू बैक चौके लगाकर टीम इंडिया का स्कोर 50 के पार पहुँचा दिया। टीम इंडिया को सिर्फ़ 28 रन की ज़रूरत थी और टीम इंडिया ने इस बड़े मुकाबले को आसानी के साथ जीतकर साउथ अफ्रीका में एक बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड बना दिया, क्योंकि टीम इंडिया इस साल कोई भी सीरीज़ नहीं हारा है। जहां टीम इंडिया टी सीरीज़ को जीता, उसके बाद में वनडे सीरीज़ जीता, तो वहीं टेस्ट सीरीज़ को भी बराबरी पर करते हुए एक बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि ऐसी अपडेट आप लोगों को हमेशा मिलती रहेगी।